तो हावी कैसे हुआ आप सबती यार मेरे को Redmi 12 4G को यूज करते हुए 30 दिन हो चुके हैं किस तरह का मुझे ये फॉन लगा क्या चीज़े आपको अच्छी मिलते है क्या चीज़े अच्छी नहीं मिलते है सारे डॉट साइस की इस वेडियो में किलियर कर दोंगा तो पहले मुझे जो अच्छा लगा है वो बताता हूँ उसके बाद जो अच्छा नहीं लगा है वो बताऊंगा अब यहाँ पर इसका design दोस्तो मुझे काफी अच्छा लसले बही जिस price point का ये phone है उस price point में इसका design कती जहर वाला है और जो back है ये glass के साथ आता है तो और भी premium look देता है इसको मतलब कोई भी देखेगा ना तो 9-10,000 का phone तो नहीं है बोलेगा और build by B मेरे को phone solid लगा generally buzzer वाले phone में build quality अच्छी नहीं होती है लेकिन इसकी मेरे को build quality अच्छी लगी है हालकि phone की in-hand feel अच्छी नहीं है phone थोड़ा सा बड़ा है तो आप one hand phone को use नहीं कर पाओगे अब यहाँ पे ports and buttons सारे इसमें दे रखे हैं लेकिन यहाँ पे आपको noise cancellation mic नहीं मिलता है अब price point के साब से हमें ज़्यादा expectation नहीं रखनी चाहिए लेकिन जो Redmi का popular features है IR blaster वो आपको मिल जाता है बाकि इसमें single speaker दिया हुआ है जिसके loudness मेरे को अतनी ज़्यादा impress नहीं करी है speaker में clarity होती है लेकिन speaker loud नहीं है अब इसमें side mounted fingerprint दिया हुआ है जो कि हर बार अच्छे से काम कर जाता है आपको कहीं पर भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा बाकि ये जो phone है 6.79 inch की HD plus 90 horse वाली display के साथ आता है अब देखो display में ये लोग अच्छा काम कर रहे है price point के हिसाब से पहली बात तो यहाँ पर ही आपको punch on मिलता है outdated water top notch नहीं दिया ही लोगोंने अब display के उपर ये लोग ने gorilla glass का protection दिया है exact number नहीं बताया कि 3 है या फिर 5 है तो brand के छलापे में मत रहना अगर आप ले रहे हो तो अच्छी quality का tempered glass ज़रूर यूज करना बाकि white one 111 का support मिल जाता है अगर आप multimedia consume करती हो तो आप HDR content वोच कर पाओगे मैंने YouTube पे videos वेगरा फिले करके देखा था वीडियो के colors वेगरा काफी अच्छे देखने को मिलते है और इसमें 450 की brand में इस देखने को मिलती है outdoor में display दिख जाती है लेकिन अगर आप जादा hertz light में phone को use करोगे न तो वहाँ पे थोड़ा से दिक्कत करता है दोस्तो डिस्पले नहीं दिखता है बाकी 90 hertz का refresh rate optimize है दोस्तो इस scrolling वेगरा में आपको feel होगा इसका 90 hertz का refresh rate अब इसमें आपको 5000 image की battery लगी हो मिल जाती है अगर आप normal user हो तो एक दिन का backup ये phone आपको easily निकाल कर दे देगा ये phone 22.5 watt के first charger के साथ आता है जाएंगे दोस्तो इसके साथ लेकिन आप जिनको use करना चाहो उसको रखना जिनको use नहीं करना चाहो उसको आप delete कर देना उसके बाद आपको एक clean experience मिलेगा तो software अच्छा है मेरे को कोई दिक्कत नहीं है कहीं पे भी jitter हुए करा देखने को नहीं मिला मुझे अब यहाँ पे Redmi के साथ लोगों का past बहुत ही बेकार रहा है भाई लोग अभी भी डर रहे है इस वाले phone को लेने से ये भाई ऐसा ना update कुछ करे है और murder board did कर दे है अब देखो भाई Redmi वाले को सुधार कर रहे है पहले के comparison में वैसे तो OnePlus काफी popular brand था अभी उसके भी phone में update आ रहा है और display पे जो है line आ जा रही है तो कहीं न कहीं सभी brand के साथ दिक्कत होती है इसके साथ भी था लेकिन time to time company उसको fix भी कर देती है और अभी तक आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते दोस्तों जिसे ये वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच पाएगी और तुमारे भाई की help हो जाएगी भाई खर यहाँ पर बात करते इसकी performance की तो इसमें आपको Mediatek का G88 का processor लगाओ मिल जाता है मैंने इसकी अंदूतो इसको निकाली थी दो लाग के फ्लस की इसकी अंदूतो इसको निकल के आती है और benchmark पे और CBO throttling पे भी stable होता है भाई ये processor अगर आप HDMI जैसे gameplay करोगे तो आपको 40FS की gameplay करवा देगा और जब तक आप normal gaming करोगे तब तक आपको कोई problem नहीं मिलेगा दोस्तों लेकिन अगर आप heavy use करने लगो heavy gaming करने लगो मतलम भर दिन घुसे रहो game में ही तो उस condition में आपको दिक्कत मिलेगा और gaming के दोरान ये phone hitting को भी काफी अच्छा से control करके रखता है कहीं पे भी मेरे को overheating देखने को नहीं मिला अब हाले कि इसमें आपको MMC 5.1 की storage देखने को मिलती है यहाँ पे app open करोगे तो animations हो नहीं होता है जिस वाज़ा से जो app opening है वो थोड़ा सा fast लगता है बट RAM management इसका अच्छा नहीं है application को RAM में नहीं रख पाता है बात करूँ camera's की तो camera का setup काफी interesting दिया हुआ है इसमें 50MP का आपको primary sensor मिलता है और 8MP का ultra white angle lens मिलता है और 2MP का आपको depth lens मिलता है और selfie camera की तरब 8MP का selfie camera दिया हुआ है इससे photos वेगरा अच्छी आती है colors वेगरा natural side पे लेता है लेकिन light control photos में अतनी अच्छी नहीं होती है अगर आप हार सा light में photo लेते हो तो और selfie camera भी photos अच्छी ले लेता है वहाँ पे भी आपको colors जो है वो natural side में मिलेंगे बागी यह जो phone है 1080p full HD video record कर सकता है front rear दोनों ही से यहाँ पे आप video check out कर सकते हो कि यह कैसी video record करता है बागी network की बात करूँ तो यह phone जो है 4G device है मैंने इसे calling वे गरा ले थी calling के तोरान मुझे कोई दिक्कत नहीं मिला इसमें आपको Redmi का खुद का डैलर देखने को मिलता है तो आप बिंदास call record भी कर सकते हो हाला कि noise cancellation mic नहीं ही तो आप जादा noisy area में रहोगे न तो वहाँ पे थोड़ा से दिक्कत करेगा मुझे जो चीज़े अच्छी नहीं लगी है इस वाले phone में वह पहला तो भाई इसका speaker दूसरा इसकी charging speed भी काफी slow है अब इसमें जो storage दे रहा है न EMMC 5.1 की वह भी थोड़ी से slow है बागी processor कहीं लोगों को अच्छा लग सकता है कहीं लोगों को अच्छा नहीं लगेगा and market में अगर आप आप नचर गुमाओ तो G99 मिल जा रहा है 10-11,000 में तो overall ये phone जिस price point में launch हुआ है अच्छी specs offer कर रहा है लेकिन क्या दोस्तों इसको हमको 10,000 रुपया देना चाहिए क्योंकि इसका जो बड़ा भाया आया है Redmi 12 5G वो 12,000 रुपय का आता है 12,000 में हमें 5G लेना चाहिए या फिर 10,000 रुपय लेना चाहिए इसमें काफी लोग confused होंगे तो चलो मैं आपकी वो confusion दूर करता हूँ वहाँ पे देखो Redmi 12 5G में आपको एक better chipset दिया जा रहा है 5G के साथ बाकी सारी जो चीजे है ना दोनुई फोन की similar है दोस्तों तो क्या आपको better processor के लिए और 5G के लिए 2000 रुपय एक्स्ट्रा देना चाहिए तो मैं आपको कहूंगा कि अगर आप इस वाले phone को 10,000 में ले रहे हो और offer वेगरा में आपको 9 कभी मिल जा रहा है तो आप ले सकते हो लेकिन अगर आप 11,000 रुपय इसके लिए पे कर रहे हो तो आप 11,000 रुपय और एट करके 5G वाला ले लो वो better है बागी आप बताओ अपनी राए I hope कि आपका सारा gen fusion दूर हो गया होगा और अगर आपको वीडियो 1% भी अच्छी लगी हो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बैन लोट विकिशन को ओल पर रखना चलिए मिल दे फिर से किसी और ऐसे वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई मेरे भाई